हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग वही endomembranesystem को कंटिन्यू करेंगे। लास्ट क्लासेस में हम लोग एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में पढ़ लिए हैं और उसकी जो फंक्शन है, मेजर फंक्शन क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस करना और लिपिड सिंथेसिस करना। क्या हमारा प्रोटीन बन गया है? बिल्कुल। क्या हमारा लिपिड भी बन गया है? बिल्कुल बन गया है। अब उसको मॉडिफाई करने के लिए एक बंदा काम आएगा, वो है Golgi body. वो है Golgi body. अभी जो प्रोटीन और लिपिड बने हैं उसको मॉडिफाई करेंगे, कहाँ पे करेंगे? Golgi body में करेंगे। तो आज हम लोग पढ़ेंगे Golgi body के बारे में, है ना। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो स्टार्ट करते हैं, चलो। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, it was described by Camillo Golgi. जो Golgi body है इसको किसने डिस्क्राइब किया था? कैमिलो गोल्गी साहब ने डिस्क्राइब किया था। तो it was described by Camillo Golgi. Golgi, Camillo Golgi ने क्या किया था, इसके बारे में सबसे पहले डिस्क्रिप्शन दिया था। Okay, second point, it is a system of membrane bound vesicles. It is a system of membrane bound vesicles arranged parallel to each other in a stack called cisterns. Okay, तो यहाँ पे क्या होता है, देखो Golgi body कैसे बनता है। कुछ मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स होते हैं वो आपस में पैरेलली अरेंज्ड हो जाते हैं। कुछ मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल होते हैं जो आपस में पैरेलली अरेंज्ड हो जाते हैं और Golgi body का फॉर्मेशन होता है। इस अरेंजमेंट को, इस अरेंजमेंट को, ये पैरेलली जो अरेंज्ड हुए हैं, इस अरेंजमेंट को हम लोग कहते हैं सिस्टम्स। इस अरेंजमेंट को क्या बोलते हैं? सिस्टम्स। तो बहुत सारे मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स जो होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, आपस में पैरेलली अरेंज्ड हो जाते हैं और किसको फॉर्म कर देते हैं, सिस्टर्न को फॉर्म कर देते हैं। पहला पॉइंट किसने दिया था? कैमिलो गोल्गी ने दिया था। सेकंड पॉइंट कैसे बनता है देख लिए, मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स जो होते हैं वो आपस में पैरेलली अरेंज्ड होते हैं और सिस्टर्न का फॉर्मेशन करते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है कि they are found near endoplasmic reticulum. ये बात भी हमको समझ में आता है क्यों ये लोग एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास मिलते हैं, क्योंकि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन सिंथेसिस हो गया है और लिपिड सिंथेसिस हो गया है। वो क्या होगा, उसको भेजना है Golgi body के पास, तो Golgi body जितना पास होगा उतनी जल्दी भेज सकते हैं, राइट। इसलिए वो लोग क्या होते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास होते हैं। ओके, तो क्या आप बता सकते हो कि यहाँ पे Golgi body कौन हो रहा, कौन रहा होगा? ये हमको जो दिख रहा है ना, ये न्यूक्लियस हो गया, ये तो हो गया न्यूक्लियस, ये अपना न्यूक्लियस हो गया, राइट। न्यूक्लियस के चारों तरफ कौन होता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास कौन होता है? जीबी होता है। जीबी बोले तो Golgi body. तो ये न्यूक्लियस के पास कौन है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ये येलो हिस्सा क्या है? Golgi body. ये पिंक हिस्सा क्या है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, है ना। तो ये न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियस हो गया, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया और ये Golgi body हो गया। ओके, तो Golgi body देख पा रहे हैं कि बिल्कुल पास है, किसके पास है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। अच्छा, इनका फंक्शन क्या है? इनका पहला फंक्शन लिख, पहला फंक्शन है they modifies protein and lipid formed by endoplasmic reticulum. जो प्रोटीन बना है और जो लिपिड बना है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, वो यहाँ पे आएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसका मॉडिफिकेशन हो जाएगा। Simple, they modifies protein and lipid formed by endoplasmic reticulum and secrete them to outside of the cell by process called exocytosis. ये बात मैं बता चुका हूँ कि कोई भी मटेरियल का अगर हम लोग सेल से उसको एक्सक्रीट कर रहे हैं, उसको फेंक रहे हैं बाहर, सेल से बाहर फेंक रहे हैं, तो उसको एक्सोसाइटोसिस कहते हैं। ये पहले क्लासेस में हम डिस्कस कर चुके हैं, है ना। तो देखो, they modifies protein and lipid formed by endoplasmic reticulum. ये लोग क्या करते हैं, जो प्रोटीन और जो लिपिड बना है ना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, है ना, जो प्रोटीन बना है और जो लिपिड बना है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, उसको क्या करते हैं, उसको मॉडिफाई करते हैं ये लोग, और उसको क्या करते हैं, मॉडिफाई करने के बाद सेल के बाहर फेंक देते हैं by process called exocytosis. Okay, Golgi body का फंक्शन समझ आया, प्रोटीन लिपिड को मॉडिफाई करेगा और सेल के बाहर फेंक देगा। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि sperm acrosome is formed by Golgi body. Golgi body क्या करता है, स्पर्म के एक्रोसोम को फॉर्म करता है। स्पर्म के जो एक्रोसोम होते हैं उसको कौन फॉर्म करता है, Golgi body. आप नेक्स्ट, अ, क्लास टेंथ में स्पर्म के बारे में पढ़ोगे, उसका जो हेड वाला हिस्सा होता है ना, हेड वाले हिस्से, अ, हेड वाले हिस्से में एक्रोसोमल एंजाइम्स होते हैं, है ना, एक्रोसोमल एंजाइम होते हैं, वो एक्चुअली में Golgi body से फॉर्म्ड होते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। ये, ये पॉइंट पे उतना स्ट्रेस मत देना अभी, ये नेक्स्ट ईयर पढ़ोगे, लेकिन अभी याद रख लो कि स्पर्म का जो एक्रोसोम होता है वो किस, कौन बनाता है, Golgi body बनाता है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, it helps in cell wall formation, है ना, सेल वॉल फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। तो क्या-क्या फंक्शन पढ़ लिया। सबसे पहले ये मॉडिफाई करता है प्रोटीन और लिपिड को और सेल के बाहर फेंक देता है। नेक्स्ट, स्पर्म का जो एक्रोसोम होता है वो कौन बनाता है, Golgi body बनाता है। सेल वॉल फॉर्मेशन में कौन हेल्प करता है, Golgi body हेल्प करता है। और एक बात, it helps in lysosome formation also, है ना। Lysosome बोल के एक सब्सटेंस हम आगे, अ, जस्ट आगे पढ़ेंगे, उसको भी कौन फॉर्म करता है, यही फॉर्म करता है। कौन फॉर्म करता है, Golgi body फॉर्म करता है। ओके, तो पहले, अ, यहाँ पे हमने क्या-क्या पढ़ लिया अभी तक। अभी तक हमने पढ़ा कि Golgi body जो नाम है ना वो किससे आया है, कैमिलो गोल्गी ने दिया था, और इसके बारे में डिस्क्रिप्शन भी किसने दिया था, कैमिलो गोल्गी साहब ने दिया था, है ना। ये क्या है, ये, अ, जो मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स के मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स जो होते हैं ना वो आपस में पैरेलली अरेंज्ड होते हैं, और जो स्ट्रक्चर बनता है उसको बोलते हैं सिस्टर्न, और यही Golgi body का फॉर्म करते हैं। They are found near endoplasmic reticulum. ये पॉइंट हमको समझ में आता है क्यों वो लोग एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास पाए जाते हैं, ये हमको समझ में आता है। They modifies protein and lipid formed by endoplasmic reticulum and secrete them out of the cell by a process called exocytosis. Sperm का भी एक्रोसोम कौन फॉर्म करता है, Golgi body फॉर्म करता है। It helps in cell wall formation also. Cell wall के फॉर्मेशन में भी कौन हेल्प करता है, Golgi body करता है। It helps in lysosomal formation. Lysosome formation में भी कौन हेल्प करता है, Golgi body हेल्प करता है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं आगे, आज थोड़ा लंबा क्लास चल सकता है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे अब हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे दोनों कोऑर्डिनेटेड वे में फंक्शन करते हैं, कौन, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्गी बॉडी। ओके, तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्गी बॉडी का जो फंक्शन होता है वो एक दूसरे के साथ बिल्कुल कोऑर्डिनेटेड वे में वो लोग क्या करते हैं, फंक्शन करते हैं, राइट। यहाँ पे हमको एक स्ट्रक्चर दिख रहा है यार, ये रॉप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ना, rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum के पास क्या रहा होगा, राइबोसोम रहा होगा। और राइबोसोम क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस। तो मैं कह सकता हूँ रॉप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस। तो यहाँ पे क्या हो गया, प्रोटीन बन गया, है ना, प्रोटीन बन गया। लेकिन प्रोटीन को कोई एक लेके जा रहा है गोल्गी बॉडी के पास, कैसे, अपने आप तो प्रोटीन चल के नहीं जाएगा ना गोल्गी बॉडी के पास। तो क्या होता है वहाँ पे कुछ ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स होते हैं, व्हीकल बोल सकते हो, वेसिकल बोल सकते हो। तो ट्रांसपोर्ट वेसिकल क्या करते हैं, प्रोटीन के चारों तरफ चिपक जाते हैं। ओके, ट्रांसपोर्ट वेसिकल क्या करते हैं, प्रोटीन के चारों तरफ चिपक जाते हैं और उसको लेके जाते हैं किसके पास, हमारे गोल्गी बॉडी के पास। ओके, प्रोटीन को लिपिड में भी ऐसे का ऐसा ही होगा, है ना। प्रोटीन को में और लिपिड में क्या हो जाएगा, एक ट्रांसपोर्ट वेसिकल बन जाएगा और वो लोग कहाँ चले जाएंगे, गोल्गी बॉडी के पास चले जाएंगे, राइट। अब गोल्गी बॉडी क्या करता है, उनको रीमोडिफाई कर, सॉरी मॉडिफाई करता है, मॉडिफाई करके क्या कर देता है, सेल के बाहर भेज देता है। ये इनसाइड सेल है, इनसाइड सेल को मैं आईसी से दिखा दिखा रहा हूँ और आउटसाइड सेल को मैं ओसी से दिखा रहा हूँ, है ना। तो इनसाइड सेल में क्या हुआ, प्रोटीन बना, लिपिड बना, है ना। प्रोटीन लिपिड को क्या किया, ट्रांसपोर्ट वेसिकल ने किसके पास लेके गए, गोल्गी बॉडी के पास लेके गए। गोल्गी बॉडी ने उनको क्या किया, मॉडिफाई किया। गोल्गी बॉडी ने उनको क्या किया, मॉडिफाई किया और क्या कर दिया, सिक्रेट कर दिया by the process of exocytosis. और वो लोग अब प्रोटीन और लिपिड कहाँ चले गए, आउटसाइड ऑफ द सेल चले गए। पहले इनसाइड ऑफ द सेल में बने हैं और उनको भेज दिया गया आउटसाइड ऑफ द सेल में, सेल से बाहर कर दिया गया उनको। ओके, तो इस प्रोसेस को थ्योरी के फॉर्म में पढ़ लेते हैं एक बार। सबसे पहला पॉइंट क्या है, राइबोसोम। ये सब डिस्कस पहले ही क्लासेस में कर चुके हैं, इसलिए मैं जल्दी से स्लाइड के फॉर्म में पढ़ा रहा हूँ। Ribosome produce protein on rough endoplasmic reticulum. सबसे पहला स्टेप क्या है, प्रोटीन प्रोडक्शन, राइट। कौन प्रोड्यूस कर रहा है, राइबोसोम प्रोड्यूस कर रहा है। Ribosome produce protein on rough endoplasmic reticulum. Next point पे आते हैं, lipid is produced by smooth endoplasmic reticulum. तो rough endoplasmic reticulum protein synthesize कर रहा है, smooth endoplasmic reticulum lipid synthesize कर रहा है। Now they are transported into Golgi body. अब उनको कहाँ पे भेज दिया जाता है, गोल्गी बॉडी में भेज दिया जाता है, right. Now they are transported, किसको, प्रोटीन को और लिपिड को उनको भेज दिया जाता है। Now they are transported into Golgi body for modification. और वहाँ पे प्रोटीन को मॉडिफाई किया जाएगा और लिपिड को भी मॉडिफाई किया जाएगा। Okay, after modification they are secreted out of the cell by process called exocytosis. Okay, बहुत सिंपल तरीके से हमने देख लिया कि कैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्गी बॉडी एक दूसरे का साथ देते हुए ये सिक्रेशन का काम कर दिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं।
नेक्स्ट इसी के साथ हमने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और Golgi body अभी के लेवल पे आप लोगों को जितना आना चाहिए मैंने वो कवर करवा दिया। एक बार आप लोग एनसीईआरटी पढ़ लेना। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब हम पढ़ेंगे लाइस-, Lysosome के बारे में। ओके, बहुत ही बढ़िया सा कुछ पॉइंट्स लिया मैंने Lysosome के बारे में, इसको भी ज़्यादा डीप में नहीं पढ़ना है, जस्ट ओवरलुक करके छोड़ देंगे, राइट। तो Lysosome क्या होता है कि जब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है अपना और जो Golgi body है अपना, वो आपस में, आपस में मिलके एक स्ट्रक्चर को फॉर्म करते हैं जिसका नाम है Lysosome. ओके, Lysosome क्या है बोले तो ये एक, अ, स्ट्रक्चर है जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और Golgi body से बनता है। ओके, दोनों के, अ, कोऑर्डिनेटेड वे में बनता है, राइट। Lysosome कौन कैसे फॉर्म होता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और Golgi body के थ्रू फॉर्म होता है। ओके, तो Lysosome क्या होते हैं देखते हैं। It is kind of waste disposal system of the cell. अब सेल हमेशा क्या कर रहा है? मेटाबॉलिज्म कर रहा है ना, सेल प्रोटीन सिंथेसिस कर रहा है, लिपिड सिंथेसिस कर रहा है, सेल ओल्ड भी होता जा रहा है, राइट। तो अगर माइटोकॉन्ड्रिया ओल्ड हो गया उसको निकाल देंगे ना, मार देंगे ना, सिंपल सी बात है, new and new, new and mitochondria चाहिए होगा। अगर हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अ, ओल्ड हो रहा है, है ना, और फंक्शन नहीं कर पा रहा है, उसको मार देंगे ना, ख़त्म करेंगे उसकी कहानी, है ना। तो इस तरह से वो जो काम है, वो जो सेल को सा-, साफ रखने का काम है ना, वो जो वेस्ट डिपॉजिट होते जा रहे हैं सेल में, उसको सफाई करने का काम किसका होता है? हमारे Lysosome का होता है। तो मैं और एक बार बोल रहा हूँ, सेल हमेशा क्या करता रहता है? मेटाबॉलिज्म करता रहता है, मेटाबॉलिज्म हाई रेट में होता रहता है। लेकिन जैसे जैसे सेल मेटाबॉलिज्म करते जाएँगे, वहाँ पे जो प्रेजेंट ऑर्गेनेली हैं वो क्या होते जाएँगे, वो धीरे धीरे ओल्ड होते जाएँगे, ओल्ड होते जाएँगे और फंक्शन करना धीरे धीरे क्या कर देंगे, अ, बंद कर देंगे। तो जब वो लोग फंक्शन करना बंद कर देंगे तो वहाँ पे डिपॉजिट होते के रहेंगे, उनका कोई तो काम होगा नहीं, तो उनको सफाई करना पड़ेगा, उनका सफाई करना पड़ेगा। और उस सफाई का काम किसका है? Lysosome का है। किसका है? Lysosome का है। तो Lysosome एक्चुअली में, अ, एक सफाई करने वाला काम करता है ना। तो Lysosome क्या करता है? सफाई करता है सेल के अंदर, राइट। तो पढ़ लेते हैं इसको कैसे बनता है, हमने पढ़ लिया। It is a kind of waste disposal system of the cell. पहला पॉइंट क्या? It is kind of waste disposal system of the cell, है ना। कैसे बनता है? It is formed by endoplasmic reticulum and Golgi body. Endoplasmic reticulum और Golgi body मिलके इसको फॉर्म करते हैं। अगर तुम्हारे सेल के अंदर एक बैक्टीरिया आ जाए तो क्या तुम देखते रहोगे कि मार दोगे? मार दोगे ना, सिंपल। कौन मार देगा? Lysosome मार देगा। ओके, Lysosome मार देगा, सफाई कर देगा ना, बैक्टीरिया का सफाई कर देगा, simple. It is a bag like structure. कैसा दिखता है? बैग जैसा दिखता है। It is a bag like structure having different types of digestive enzyme. ये एक बैग जैसा दिखता है और इसके पास क्या होते हैं? बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्या होते हैं? डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं। Okay, it is a kind of waste disposal system of the cell. It is formed by endoplasmic reticulum and Golgi body. Okay, इसको एक शॉर्ट ट्रिक से भी याद रख सकते हो, G E R L, girl.
है ना, girl, Golgi body, endoplasmic reticulum, lysosome. Golgi body endoplasmic reticulum के साथ मिलकर क्या फॉर्म करता है, Lysosome, G E R L से हम याद रख सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, सब, नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि it helps to clean the cell. अरे यार, ओके, हाँ, it helps to clean the cell by digesting foreign particles. It helps to clean the cell by digesting foreign particles like bacteria, food on and old organelle etcetera. Okay, ये सेल को कैसे सफाई करता है, सेल का कैसे सफाई करता है देखते हैं। इसके पास ना बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं, किसी को भी डाइजेस्ट कर सकते हैं, राइट। जनरली ऑर्गेनिक कंपाउंड को डाइजेस्ट करते हैं। It helps to clean the cell by digesting foreign particles like bacteria को डाइजेस्ट कर देगा, फूड को डाइजेस्ट कर देगा, ओल्ड ऑर्गेनेलिस को डाइजेस्ट कर देगा। मैंने फूड को डाइजेशन के बारे में बताया था, दो दो साइटोसिस हम पढ़े थे, है ना। एंडोसाइटोसिस में क्या पढ़े थे, एक तो फेगोसाइटोसिस पढ़े थे। तो फेगोसाइटोसिस कौन कर रहा है, Lysosome कर रहा है। मतलब फूड को क्या कर रहा है, डाइजेस्ट कर रहा है। फूड के डाइजेशन को सेल के अंदर क्या बोलते हैं, फेगोसाइटोसिस बोल रहे हैं। कौन कर रहा है, Lysosome कर रहा है। बैक्टीरिया को फेगोसाइटोसिस से मारता कौन है, Lysosome मारता है। तो Lysosome इंपॉर्टेंट है यार, फिर से फिर से Lysosome हमको याद रखना पड़ेगा। Lysosome के पास बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं और इस डाइजेस्टिव एंजाइम की वजह से क्या होता है, कोई अगर बैक्टीरिया तुम्हारे सेल के अंदर आ जाए तो उसको मार दिया जाता है। कोई अगर फूड होता है उसको डाइजेस्ट करना रहता है तो कौन डाइजेस्ट कर देगा, जिसके पास डाइजेस्टिव एंजाइम होगा वही कर लेगा। अगर फूड तुम ले रहे हो सेल के अंदर, अगर तुम फूड ले रहे हो सेल के अंदर तो उसको डाइजेस्ट करना है, उसको डाइजेस्ट करने का काम किसका है, Lysosome का है, Lysosome का है। क्यों Lysosome का है, क्योंकि इसके पास क्या है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं। इसके पास क्या है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, इस वजह से ये फूड का क्या कर देता है, डाइजेशन कर पाता है। ओके, तो पहला पॉइंट मैंने क्या बोला, it is a kind of waste disposal system of the cell, it is formed by endoplasmic reticulum and Golgi body, it is a bag like structure having different types of digestive enzymes, it helps to clean the cell by digesting foreign particles like bacteria, food and old organelle. जो भी ओल्ड हो जाएगा ना, जो भी ऑर्गेनेली तुम्हारा ओल्ड हो जाएगा उसको मार कौन देगा, Lysosome. कभी कभी क्या होता है, मेटाबॉलिज्म करता रहता है सेल। कभी कभी क्या होता है, मेटाबॉलिज्म बहुत हाई रेट से कर रहा था सेल और पता चला डैमेज हो गया सेल, पता चला क्या हुआ, डैमेज हो गया सेल, है ना। बहुत हाई रेट से मेटाबॉलिज्म कर रहा था, कर रहा था, कर रहा था और क्या हो गया, डैमेज हो गया सेल। तो वो सेल और हमारा किसी काम का नहीं रहा, तो उस सेल को मार दिया जाएगा ना, मारने का काम को नहीं करेगा Lysosome. तो Lysosome खुद ही के सेल जिसके अंदर है, जिसके अंदर है, जिस सेल के अंदर है उसी सेल को मार देगा। अगर वो सेल अच्छे से काम नहीं कर रहा है, जिस सेल के अंदर Lysosome है, जिस सेल के अंदर Lysosome है उसी सेल को Lysosome मार देगा। इसीलिए Lysosome को कहते हैं suicide bag of the cell. इसीलिए इसीलिए Lysosome को क्या बोलते हैं, suicide bag of the cell. तो यहाँ पे मैंने लिखा है, if cell got damaged during metabolism, lysosome get burst and the enzyme digest their own cell, hence it is known as suicide bag of the cell. समझ में आया क्यों हम लोग उसको सुसाइड बैग बोलते हैं? क्वेश्चन आ सकता है suicide bag of the cell किसको कहते हैं? किसको कहते हैं? Lysosome को कहते हैं। तो endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome सबका फंक्शन देखो कोऑर्डिनेटेड है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो फंक्शन कर रहा है उसको और सपोर्ट कौन कर रहा है? Golgi body कर रहा है। Golgi body और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मिलके क्या बना लिए? Lysosome को बना लिए, राइट। तो इन सब का फंक्शन हम क्या देख रहे हैं, बिल्कुल नियरली सेम है ऐसा लग रहा है, है ना, कोऑर्डिनेटेड है बिल्कुल, है ना। किस का? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, Golgi body का, Lysosome का और vacuole का, इन चारों का फंक्शन क्या होता है? कोऑर्डिनेटेड होता है, इसीलिए इनको क्या बोला जाता है? endomembranesystem बोला जाता है। ओके, तो Lysosome क्या करता है? सफाई का काम करता है, सफाई का काम करता है, राइट। बिल्कुल याद हो गया होगा अभी तक, है ना। और suicide bag of the cell बोलते हैं, ये बात याद रखना। किसको कहते हैं? Lysosome को कहते हैं। तो Lysosome बिल्कुल सफाई का काम करता है, है ना। स्वच्छ भारत अभियान में वो पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, vacuole को पढ़ते हैं अब। ओके, Lysosome कंप्लीट कर दिया, अब हम लोग पढ़ेंगे वक्यूल्स के बारे में। वक्यूल्स के बारे में तो हमने कौन कौन से कंप्लीट कर लिए? हम लोग ने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कंप्लीट कर लिया, हमने Golgi body कंप्लीट कर लिया, हमने Lysosome कंप्लीट कर लिया, और लास्ट जो endomembranesystem का पार्ट है वो है vacuole. Okay, vacuole generally animal में नहीं मिलता है, लेकिन प्लांट में मिलता है। और प्लांट का मेजर हिस्सा क्या होता है? प्लांट के सेल का मेजर हिस्सा 90% हिस्सा क्या होता है? Vacuole होता है। मैं पहले ही क्लास में बोल सकता हूँ। Vacuole इतना एरिया कवर कर लेता है कि न्यूक्लियस को साइड जाना पड़ता है प्लांट के अंदर। एनिमल में तो एक सेंट्रल न्यूक्लियस होता है, जबकि प्लांट में क्या होता है? एक पेरिफेरल न्यूक्लियस होता है। यही रीजन था ना vacuole ज़्यादा एरिया कवर करता था। अब ये फंक्शन क्या करता है ये पढ़ लेंगे, राइट। तो पहला पॉइंट मैं लिख रहा हूँ, दे आर स्टोरेज, ये एनसीईआरटी लिखा है, मैंने जस्ट छाप दिया, एनसीईआरटी से ले लिया ये पॉइंट्स, क्यों ज़्यादा क्यों पढ़े यहाँ पे, है ना। They are storage sac for solid and liquid content, अच्छी बात है, ये एक स्टोरेज के तरह पे एक्ट हो रहे हैं। देखो Lysosome सफाई का काम कर रहा है, Lysosome स्टोरेज नहीं कर रहा है कोई चीज़ को, डाइजेशन कर रहा है, स्टोरेज नहीं कर रहा है। अबे फूड स्टोर होगा तभी तो डाइजेस्ट होगा, फूड को कहाँ स्टोर करें? हमारे पास vacuole है ना, वहाँ पे स्टोर करेंगे। फूड को कहाँ स्टोर करेंगे? Vacuole के अंदर स्टोर करेंगे। और फूड को डाइजेस्ट कौन करेगा? Vacuole नहीं, Lysosome. क्यों? क्योंकि Lysosome के पास क्या है? डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं। ओके, फूड को स्टोर कहाँ पे करके रखते हैं? Vacuole के अंदर करके रखते हैं। लेकिन उसका डाइजेशन क्या vacuole करता है? नहीं, कौन करता है? Lysosome करता है। सिंपल। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। वहां पे क्या स्टोर होके रह रहा है? क्या स्टोर करके रखते हैं हम vacuole के अंदर? हम कुछ सॉलिड सब्सटेंसेस और कुछ लिक्विड सब्सटेंसेस को स्टोर करके रखते हैं।
हम लोग कुछ solid substances and liquid substances को क्या करके रखते हैं, स्टोर करके रखते हैं। यार कोई चीज़ को कोई स्टोर करके क्यों रखेगा? पैसे को कोई स्टोर करके रखता है कि ऐसे ही खुले में फेंक देता है? तो स्टोर करके रखता है ना। स्टोर करके क्यों रखते हैं? क्योंकि वो अपने लिए इंपॉर्टेंट है। अपने लिए क्या है? इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो vacuole है, vacuole जो है ना, वो वही सब्सटेंस को स्टोर करके रखेगा जो उस प्लांट के लिए या फिर वो एनिमल के लिए इम्पोर्टेंट रहा होगा। वो इम्पोर्टेंट रहा होगा, इसलिए हम उसको सेविंग अकाउंट की तरह पे रख रहे हैं वहाँ पे। So they are store, they are storage sac for solid and liquid content. तो जो भी सॉलिड सब्सटेंस प्लांट के लिए इंपॉर्टेंट है वो कहाँ पे रह रहा है? इसके अंदर रह रहा है। किसके अंदर? Vacuole के अंदर रह रहा है। जो भी लिक्विड सब्सटेंस इंपॉर्टेंट है प्लांट के लिए वो कहाँ पे रह रहा है? Vacuole के अंदर रह रहा है। तो ये हमको समझ में आता है, इंपॉर्टेंट चीज़ों को रखता है vacuole के अंदर स्टोर करके, सो that बाद, बाद में उसका यूज कर पाए, right. They are small size in animal cell, या तो दिखते हैं नहीं तो नहीं भी दिखते, vacuole इज एब्सेंट भी लिख देते हैं कुछ कुछ बुक में। अगर होंगे तो भी स्मॉल साइज के होंगे, अगर एनिमल में vacuole होंगे तो स्मॉल साइज के होंगे। They are small size in animal cell. समझ में आया? नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट में हम लोग समझते हैं they are very large size in plant cell. समझ में आ रहा है हमें, पहले ही क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं। Occupying 50 to 90% of the cell volume, ये बात में मैं पहले भी बोल चुका था। नेक्स्ट पॉइंट, इन प्लांट्स ये vacuole का फंक्शन और थोड़ा अच्छे से देखते हैं। Vacuole का अगर नॉर्मली कोई तुमसे पूछे कि vacuole क्या करता है प्लांट में बताओ, तो बोल देना फूड स्टोरेज करता है, simple. In plant it provide rigidity and turgidity to the cell. Okay, plant को रिजिड बनाता है और प्लांट को टर्जिड बनाने में हेल्प करता है, राइट। प्लांट को रिजिड बनाता है और प्लांट को टर्जिड बनाने के लिए हेल्प करता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट को पढ़ते हैं। Many substance that are important to plant stored in it. ये बात भी मैंने बोल दिया कि जो भी इंपॉर्टेंट सब्सटेंस होते हैं तुम्हारे एनसीईआरटी का पॉइंट्स है, बार बार वही एनसीईआरटी इसलिए मुझे बकवास लगता है कि वही पॉइंट्स को बार बार रिपीट कर रहा होता है, है ना। जो पहले लाइन में लिख दिया फिर से लिख रहा है वो, many substance that are important to plant store in it, पहले ही पॉइंट में तो लिख दिया, इसमें यहाँ पे अगर एक इंपॉर्टेंट लगा देता तो इतना फिर से एक बार लिखना नहीं पड़ता, राइट। तो many substances that are important to plant store in it like sugar, amino acid, proteins, ये सब इसके अंदर स्टोर होके रह जाते हैं, राइट। नेक्स्ट हम लोग एक स्पेशल केस लेते हैं एमोइबा का। एमोइबा के पास फूड vacuole मिलता है। एमोइबा के पास क्या मिलता है? फूड vacuole मिलता है। तो एमोइबा में, एमोइबा में क्या होता है? फूड vacuole मिलता है और उस फूड vacuole से नाम से पता चल रहा है vacuole क्या करता है? स्टोरेज। किसका यहाँ पे vacuole के आगे क्या लिखा है? फूड। तो फूड vacuole मतलब फूड जहाँ पे स्टोरेज होगा। कहाँ पे स्टोरेज होगा? फूड vacuole में स्टोरेज होगा। तो एमोइबा में फूड जो होता है वो कहाँ पे स्टोर होता है? फूड vacuole में स्टोर होता है। Simple. In amoeba food vacuole is present which stores food material. समझ में आ रहा है? नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। एमोइबा में यहाँ पे फूड vacuole स्टोर होता है? सॉरी, फूड कहाँ पे स्टोर होता है? फूड vacuole में स्टोर होता है। अमोइबा के पास और एक टाइप का vacuole मिलता है, वो है कंट्रक्टाइल vacuole, जिसके थ्रू वो क्या करता है? ऑस्मो रेगुलेशन करता है। मतलब अपने अंदर का, एक्चुअली में अमोइबा क्या होता है कि अमोइबा का जो एक्सेस वाटर हो जाए, जब अमोइबा के बॉडी में जब एक्सेस वाटर हो जाता है उसको एक्सक्रीट करना पड़ेगा। एक्सेस वाटर हो गया है बॉडी से तो पानी को बाहर निकालना पड़ेगा, तो एक्सक्रीशन का काम वो वही कंट्रक्टाइल vacuole से कर लेता है। तो अमोइबा में तुम्हारा जो एनसीईआरटी में लास्ट दो तीन लाइन लिखे हैं ना, इसी बारे में बताया गया है, पढ़ लेना। ओके, तो vacuole के लास्ट में दो तीन लाइन इस बारे में लिखा था कि कुछ स्पेशल टाइप के vacuole होते हैं जो एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं, ऐसा लिखा था। ओके, तो ये मैं एग्जांपल दिया हूँ, in amoeba contractile vacuole helps in osmoregulation. तो वो ऑस्मो रेगुलेशन में कौन हेल्प कर रहा है? एमोइबा में कंट्रक्टाइल vacuole. और इस कंट्रक्टाइल vacuole से क्या होगा, जब एक्सेस पानी हो जाएगा ना एमोइबा के बॉडी में, जब एमोइबा के बॉडी में एक्सेस पानी हो जाएगा तो उसको पानी को निकाल दिया जाएगा। ओके, तो यहाँ पे कुछ डायग्राम देखते हैं हम लोग, डायग्राम देखते हैं। अच्छा, outermost covering of vacuole is known as tonoplast, है ना। Outermost covering of the vacuole, vacuole का जो आउटरमोस्ट कवरिंग होता है उसी को क्या बोलते हैं? टोनोप्लास्ट बोलते हैं। दिख पा रहे हो? दिख रहा होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट डायग्राम में आते हैं। ये एक एमोइबा है, है ना। एमोइबा का कोई पर्टिकुलर शेप नहीं होता यार, ये अस, कोई ऐसा फिक्स्ड शेप नहीं होता, ये जस्ट नॉलेज के लिए दिखाया गया है, ऐसा दिख रहा है बोल के। ओके, यहाँ पे तुम कंट्रक्टाइल, ये ये देखो, ये कौन सा है? कंट्रक्टाइल vacuole है। ओके, ये कंट्रक्टाइल vacuole है और ये ग्रीन ग्रीन जैसे फूड मटेरियल स्टोर हुए हैं, ऐसे दिख रहा है ना, ये फूड वैक्यूल्स हैं। तो बाकी सब पे ध्यान मत दो अभी, वो बड़े क्लासेस में ध्यान देना, पेलिकल वगैरह क्या होते हैं। ओके, तो अभी के लिए बस इतना ध्यान दो कि कंट्रक्टाइल vacuole जो होता है वो ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करता है, मतलब एक्सेस पानी जब अमोबा का बॉडी में हो जाता है उसको निकाल देता है। और जो फूड मटेरियल फूड vacuole होता है ना, यहाँ पे ये जो फूड वैक्यूल्स होते हैं, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग क्या करते हैं, फूड स्टोर करते हैं अमोबा के बॉडी में। तो हम लोग ने क्विक रिवीजन मारते हैं, अभी मारते हैं। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करता है, प्रोटीन और लिपिड सिंथेसाइज करता है। उसको कहाँ पे भेज दिया जाता है, Golgi body में। Golgi body का फंक्शन क्या है, उसको मॉडिफाई करके सेल के बाहर सिक्रेट कर देता है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, हमने क्या पढ़ा, हमने नेक्स्ट पढ़ा था किसके बारे में, Lysosome के बारे में। Lysosome कैसे बनता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और Golgi body मिलके क्या बनाते हैं? Lysosome को फॉर्म करते हैं। Lysosome क्या करता है? डाइजेशन करता है। क्या करता है? डाइजेशन करता है। किसके, कहाँ पे? सेल के अंदर। और इसको क्या, इसका एक स्पेशल नाम क्या है? Suicidal bag of the cell. Suicidal bag of the cell, क्योंकि जब सेल बहुत हाई रेट में मेटाबॉलिज्म करते हुए क्या हो जाए, कभी उसमें कोई इंजुरी आ जाए तो उसको मार ही देगा Lysosome. अब उसको रिपेयर विपेयर नहीं करता, मार ही देता है Lysosome. क्या करता है? मार देता है, अपने ही सेल को खुद मार दिया। ओके, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? Suicidal bag of the cell. इसके अलावा हमने vacuole पढ़ा, हमने फूड vacuole के बारे में पढ़ा जहाँ पे फूड स्टोर होता है, और हमने कंट्रेक्टाइल vacuole के बारे में पढ़ा जहाँ पे ऑस्मो रेगुलेशन होता है। ये फूड vacuole और कंट्रेक्टाइल vacuole कहाँ पे देखने को मिलता है? एमोइबा के अंदर देखने को मिलता है। तो इसी के साथ हमने endomembranesystem को कंप्लीट कर लिया। इसके एनसीईआरटी का बहुत अच्छे से रीडिंग मानना है ना। तो चलो बाय बाय।